नमस्ते डोक्टर नमस्ते आये बैठी थेंक यू थेंक यू बुली कैसे आना होगा वो कुछ इसना देरे थी आप चाहिए हां बताईए क्या सब्सक्राइए आपको चलि वाहर न आता हूं अरे बैठी आप मुझे बताईए शर्वाइए नहीं बैटे बैठे बैठे क्या बात है कैसे बतम समझ में नहीं आरा है देखिए मैं डॉक्टर हूँ और आप मुझसे खुल के बाते कर सकते हैं इसलिए आपनी प्रोब्लम मुझे बढ़े जिजक हो के मुझे बताईए कि क्या प्रोब्लम है आपकी कि अपने गर्दन पर क्या हुआ है कुछ नहीं वह पास यहीं तो प्रोब्लम है क्या प्रोब्लम दिखाएंगे अपोजे दिखाता हूं लेकिन मैं दोक्टर एक्षडी ना मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूं वाँ अभी अभी हमारा प्यार मैं ना बनाए हूं और मेरी फैंली बहुत इस्टिक है कि उस लड़की ने मालब मैं रात को जब उसके साथ फिजे के लिशन बना रहा था था ना तो यह अरे आपके तो बहुत निशानों रखे देखिए वैसे इसका कोई खास इलाज तो है नहीं लेकिन क्या आपको अकसर यह निशान पड़ जाते हैं वो कभी-कभी हो जाता है ना जोश्मा आ जाते हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आपको कोई स्किन प्रोब्लम हो नो नो मुझे कोई प्रोब्लम नहीं है वो बस रात को थोड़ा सा भाग गया था मैभी और वो पी मैं आपको इक बात बता दू वैसे अधसर ऐसे निशान फिजिकल करते वक्त पड़ जाते हैं लेकिन उतना डरने की कोई जरूद नहीं है यह निशान वैसे चले जाते हैं लेकिन इतना गहरा निशान पर डोक्टर मैं अगर यह देख लिए तो मैं तो कया तो आप किसी भी क्यूंक नहीं की द्वाइब बताया कोई तरीका निशान प्रफेसे लेकिन खुर की आपका यह जाते है इसकी अपोड़ा नहीं वैसे तो इसका गर गरम पानी की थोड़ी सिकाई होगी तब ही ठीक हो सकता लेकिन आपको बहुत जल्दी है इसके लिए मैं आपको कुछ मेडिसन लिख देती हूं जी जी प्लिज ठीक है और सेक्स करते वक्त हमेशा धियान रखिए कि इसकिन पर इस तरह की कोई निशान ना तीक है क्योंकि अक्सर होता है मैंने देखा है लेकिन निशान पढ़ते हैं इस तरीक एकितन नहीं जो अभी में इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा बलके जो मैं आपको क्रीम लिख कर देरी वैसे तो यह दो तिन में अपने आप खतम हो जाते हैं दो दिन या तीसरे दिन यह निशान आपको नजर नहीं आएंगे लेकिन आपने अभी बताया कि मुझे घर जाना है थोड़ा सा प्रोब्लम है फैमली है तो उसके लिए मैं आपको ट्यूब लिख रही हूं तो उससे आपके दो तिन दिन में निशान पूरी तरह चले जाएं और साइड इफेक्ट तो इसका खैर कुछ नहीं है बागी गवरानी जैसी कोई बाग नहीं है पूछी प्लीज आप इस बात का बुरा उत्मा नहीं नहीं आप बताईए बताईए आपको तो यह पताई कि निशान यह कैसे पड़े हां लेकिन अब मैं आगे से क्या करूं कि ऐसे निशान ना कोहर हम लोग इंजॉए भी करें देखिए क्या होता है कि जो गौरे लोग होते हैं जिनका बहुत वाइट कलर होता है उसमें अकसर हाथ पकरने से यहाथ को इस तरह चूने से भी कईवा निशान पड़ जाते हैं यह कोई बहुत बड़ी मेजर प्रोग्म नहीं है लेकिन आप एहत्यात रखे जादा अच्छा रहेगा क्योंकि आप मजा कमुद्दा ना बने क्योंकि आप कहना चाहिए जब भी आप फिजिए के निशान ना करें वैसे निशान गोरे लोगों पे जल्दी पढ़ते हैं ज्यादा दिखाई देते हैं ठीक है ठीक है